हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA history MHI-06 का यूनिट 6 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने चैप्टर्स हैं, किस तरह के टॉपिक्स बनते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्वेश्चंस किस तरह के बन सकते हैं और क्वेश्चंस जो Exam में पूछे जाते हैं उसके पैटर्न क्या होगा, किस हिसाब से पूछा जाएगा, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले की जो भी यूनिट्स हैं उसकी वीडियो में डाल चुका हूं, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो एक बार देख लीजिए, जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो और आप आसानी से समझ सकें। आपका जो भी रिस्पॉन्स होगा इस वीडियो के ऊपर में, उसके बाद ही मैं आगे की वीडियो लेकर आऊँगा, जिससे आपको समझ में आए और अच्छे से क्लियर आप कर सकें। एक रिक्वेस्ट रहने वाली है दोस्तों, अगर आप MA history MHI-06 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और कोई भी MA history सेकंड ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो हमारे चैनल पे एक वीडियो डली हुई है लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर का, हर सब्जेक्ट का प्लेलिस्ट के अंदर में उसकी लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मिल जाएगी, आप उसे जरूर देखें। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो ऑलमोस्ट आपका 90% का जो syllabus है वो कवर हो जाएगा आसानी से, क्योंकि उसमें ऑलमोस्ट 100 क्वेश्चंस को आप विजिट करोगे, ठीक है। कई सारे क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं तो वो आपको पता चलेगा कौन से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, उसका आंसर कैसे लिखना है, ठीक है, उसके बारे में आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और बहुत यूजफुल वीडियो होने वाली है। चलिए अपना यूनिट स्टार्ट करते हैं। यूनिट 6 की बात करूँ तो यूनिट 6 का नाम है मध्यकालीन समाज 2। इससे पहले का जो यूनिट था यूनिट फिफ्थ, उसके अंदर में हमने बात किया मध्यकालीन समाज फर्स्ट, जिसके अंदर में हमने बात किया ग्रामीण समाज के बारे में कि ग्रामीण समाज है क्या। अब देखो, ग्रामीण समाज से थोड़ा विकसित हुआ, ठीक है, धीरे धीरे आगे बढ़ा संसार। आगे बढ़ने के बाद जो हमारा पहला चैप्टर आता है पश्चिम भारत में वंश और राज्य संघ, किस तरह से पश्चिम भारत के अंदर में वंश और राज्य संघ बना, ठीक है, वेस्टर्न इंडिया के अंदर में, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो पश्चिम भारत के अंदर में जब हम बात करते हैं कि किस तरह से राज्य बने, किस तरह से संघ बने, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर क्वेश्चन बन जाता है, राजपूतों की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी, जो राजपूत वंश रहा, ठीक है, उनकी सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी, किस तरह से वो आगे बढ़े, वहां पर एक क्वेश्चन बनकर यह आ जाता है, ठीक है। ये एक ही टॉपिक है इस पूरे चैप्टर के अंदर में जो आपको पढ़ना चाहिए और इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है, कुछ खास नहीं बट फिर भी ये इंपॉर्टेंट रहता है। चैप्टर नंबर 20 की बात करूं, चैप्टर नंबर 20 के अंदर में क्या पढ़ना है, तो उत्तर भारत में सामाजिक वर्ग, किस प्रकार का सामाजिक वर्ग था उत्तर भारत के अंदर में, इसके बारे में चैप्टर नंबर 20 के अंदर में डिस्कस किया जाता है, जिसके अंदर में टोटल दो क्वेश्चन बनते हैं, दो टॉपिक बनते हैं। पहला तो टिप्पणी के लिए बात करूं, किसके अंदर में टिप्पणी भी आता है बनने के लिए, एक तो आता है गुलाम वंश के ऊपर में कि गुलामी प्रथा है क्या या गुलाम वंश है क्या, ठीक है, गुलामी प्रथा के ऊपर में, गुलामी प्रथा के ही थ्रू, गुलाम वंश के थ्रू ही आपको पता होगा कुतुबुद्दीन ऐबक जो था दिल्ली का शासक बना था, वो गुलाम था, ठीक है, गुलाम था, उसके बाद वो कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली का शासक बना जब वहां से उसको परमिशन मिला। तो गुलामी प्रथा थी किस प्रकार की, ठीक है, किस तरह से औरतों को गुलामी बना गुलाम बनाया जाता था, किस तरह से आदमियों को गुलाम बनाया जाता था, दास प्रथा, गुलाम प्रथा, वो किस प्रकार की थी, उसके ऊपर में एक टिप्पणी यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर में बनता है। दूसरा जो यहाँ पे टिप्पणी बनता है वो मनसबदार व्यवस्था क्या था, ठीक है, मनसबदार व्यवस्था क्या था, उसके ऊपर में यहाँ पे टिप्पणी बन जाता है, ठीक है, मनसबदार व्यवस्था को लेकर।
यहाँ पे एक क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के अंदर में। क्वेश्चन ये रहता है कि मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पूरे यूनिट के अंदर में। मध्यकाल के अंदर में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी, महिलाएं किस प्रकार की थी। यहाँ पे देखो अलग अलग कॉन्सेप्ट बताए गए हैं। हिंदू धर्म के हिसाब से किस प्रकार से था, इस्लाम धर्म के अनुसार किस प्रकार से था। धर्म नहीं, वहां पे मतलब कोई आइडियोलॉजी पेश कर रहा है। अगर मैं हिंदू हूं तो मैंने अपना हिंदू धर्म का आइडियोलॉजी पेश किया कि हमारे हिसाब से ऐसे ऐसे था, इस्लाम धर्म वालों ने अपना पेश किया, तो उस तरीके से वहां पर आपको महिलाओं की स्थिति किस प्रकार से थी मध्यकालीन भारत के अंदर में, ठीक है, वहां पे समाज के अंदर में किस प्रकार की स्थिति थी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पीछे दो तीन बार पुटअप पुटअप किया गया आपके लास्ट पांच साल के अंदर में, तो एक बार जरूर ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। अगला जो यहाँ पे टॉपिक बनता है, ये तो नॉर्मल इस वाले चैप्टर के अंदर में यही है। अगला चैप्टर की एक बात करूँ, चैप्टर नंबर 21 के बारे में, तो प्रायद्वीपीय भारत में बदलता हुआ सामाजिक ढांचा। अब देखो प्रायद्वीपीय भारत मतलब क्या, दक्षिण भारत का जो हिस्सा था, जो स्ट्रक्चर था दक्षिण भारत का, ठीक है, ये वाला, यहाँ पर किस तरह से समाज के अंदर में परिवर्तन हुआ, सामाजिक ढांचा किस तरह से बदलाव आया, उसके बारे में बात करता है। तो यहाँ पे कहता है कि मध्यकाल में आए बदलाव, ठीक है, मध्यकाल जो मिडाइवल टाइम पीरियड था उसके अंदर में किस तरह से बदलाव आए, पहला क्वेश्चन ये बन के रहता है, ठीक है, जो ये पूरा प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में मध्यकाल में हुए बदलाव का एक क्वेश्चन ये बन जाता है। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है इसके अंदर में जो इंपॉर्टेंट है, सेम महिलाओं वाले जितना इंपॉर्टेंट, सूफियों की जो सामाजिक भूमिका थी, सामाजिक राजनीतिक भूमिका थी, वो किस प्रकार की थी। यहाँ पे क्वेश्चन एक बार ये भी बन जाता है कि सूफियों को समझाइए, दक्कन के अंदर में सूफियों को समझाइए, ठीक है, दक्कन के अंदर में सूफियों की भक्ति परंपरा को समझाइए। भक्ति परंपरा के अंदर में भक्ति के बारे में बात नहीं कर रहा कि भैया भक्ति कौन से भगवान को मान रहा है उसके बारे में बात नहीं कर रहा, सूफियों की वैल्यू क्या थी उसके बारे में बात करता है, इंपॉर्टेंस के बारे में बात करता है। अब देखो सूफियों की वैल्यू की बात करें तो उनको आध्यात्मिक गुरु के तौर पर जाना जाता है, ठीक है, उन्होंने अपना धर्म प्रचार प्रसार किया, शिक्षा का प्रचार प्रसार किया, भक्ति को प्रसार प्रसार किया, ये देखा जाता है। पर साथ साथ में उनके पास पावर बहुत थी। पावर किस प्रकार की, जो खलीफा हुआ करते थे, जो किसी को भी राजा के तौर पर अपॉइंट कर सकते थे, खलीफाओं के बाद में सूफियों के हाथ में इतनी पावर आई कि वो भी किसी को राजा का तौर पे अपॉइंट कर सकते थे। अगर सूफियों ने साथ दिया तो मतलब उसका कोई विरोध नहीं करेगा, ठीक है, सिंपल सी बात ये रहता था। तो सूफियों की पावर क्या थी वो यहाँ पे क्वेश्चन बन के आता है। क्वेश्चन किस प्रकार से बनता है, तो दक्कन में सूफियों की सामाजिक राजनीतिक भूमिका बताइए। कई बार सिर्फ सामाजिक पूछता है, कई बार राजनीतिक पूछता है, तो आपको थोड़ा सा विस्तार में पढ़ना है, फिर आपको समझ में आएगा और इजीली आप उसको कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो टॉपिक रहते हैं। पहला टॉपिक में आ जाता है कि समाज में किस तरह से बदलाव आया। समाज में बदलाव क्या है, नए नए धार्मिक उदय हुआ, नए नए राजवंशों का उदय हुआ, समाज के अंदर में बदलाव यही थे। क्योंकि मध्यकालीन भारत के अंदर में जब प्रायद्वीपीय भारत की बात करते हैं तो वहां पे पहले हिंदू धर्म का उदय था, धीरे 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 इन्विजन हुआ, मुसलमान सब आए, ठीक है, वहां पे इस्लाम धर्म का उदय होना शुरू हुआ। तो वहां पे किस तरह से नए नए शासकों का उदय हुआ, किस तरह से शक्तिशाली शासक बने, साम्राज्य का किस तरह से विस्तार हुआ, समाज का किस तरह से विकास हुआ, उसके बारे में क्वेश्चन रहता है। दूसरा क्वेश्चन सूफी संतों को लेकर रहता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला जो हमारा टॉपिक है, अगला जो हमारा चैप्टर 22, चैप्टर नंबर 22, सामाजिक धार्मिक आंदोलन किस प्रकार के थे, सोशल रिलीजन मूवमेंट्स जो थे वो किस प्रकार के थे। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि भक्ति आधारित विभिन्न सामाजिक आंदोलन, किस तरह से भक्ति आधारित आंदोलन जो रहे। जैसे अब देखो कबीर नानक, इनके द्वारा कई तरह के भक्ति आंदोलन चलाए गए, ठीक है। उन भक्ति आंदोलन का प्रभाव किस प्रकार से समाज में रहा, एक क्वेश्चन ये बन के आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि सामाजिक धार्मिक आंदोलन का सामाजिक ढांचा, जो सामाजिक धार्मिक आंदोलन, जो भी आंदोलन होते हैं उसका सामाजिक ढांचा क्या था। अब देखो, नानक ने या कबीर ने या फिर और भी कई सारे जो गुरु आए इन सब तरह के, उन्होंने किसको टारगेट किया, तो उन्होंने निम्न वर्गों के लोगों को टारगेट किया, ठीक है। उन्होंने उस वर्ग को टारगेट किया जो वंचित था, जिसको चीज़ें नहीं मिल पा रही थी, उसको टारगेट करके उन्होंने अपने धर्म को आगे बढ़ाया, ठीक है, अपने कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाया और उन्होंने उसको बताया। उससे बेनिफिट ये हुआ कि वो लोग उससे जुड़ते चले गए, ठीक है। उन्होंने जिनके साथ समाज के अंदर में भेदभाव था, भेदभाव जैसी चीज़ें थी, उनको उन्होंने अपने साथ जोड़ा, ठीक है। वो यहाँ पे पूछा सामाजिक ढांचा किस प्रकार का था, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। एक टॉपिक और इसके अंदर में इंपॉर्टेंट रहता है संगम साहित्य को लेकर, ठीक है, कि संगम साहित्य क्या है, ठीक है। संगम साहित्य ने किस प्रकार से भक्ति विकास, मतलब उसके अंदर में किस प्रकार से जिक्र किया गया है भक्ति विकास का, ठीक है, भक्ति समाज के अंदर में किस तरह से विकास हो रहा था भक्ति, भक्ति का, उसके बारे में यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो एक टॉपिक इसके अंदर में भी इंपॉर्टेंट रहता है। चैप्टर नंबर 23 की बात करूँ तो यहाँ पे आता है चैप्टर का नाम 18वीं शताब्दी का समाज। 18वीं शताब्दी में आ गए हम, अब 18वीं शताब्दी का समाज किस प्रकार का है और उसको संक्रमण काल क्यों कहा जाता है, संक्रमण का काल क्यों कहा जाता है। तो कुछ खास टॉपिक नहीं है इसके अंदर में कि कुछ मतलब ये रहे कि हाँ ये टॉपिक है, पर इसके अंदर में जो टॉपिक बनता ही है 18वीं शताब्दी के समाज का बनता है। अब 18वीं शताब्दी के समाज का क्या, 18वीं शताब्दी के अंदर में क्या होता है, अंग्रेजों का काल चल रहा है, ठीक है, वहाँ पे कई तरह के प्रॉब्लम्स हैं, कई तरह के कर व्यवस्था, ये सारी चीज़ें आती है। तो कुछ खास इसके अंदर में है नहीं। संक्रमण का काल इसलिए कहा जाता है इसको कि वो फैलाव होता है, बढ़ता है। जैसे आप देखो पहले के टाइम पीरियड में लोग अलग तरीके से रहते, धीरे धीरे जब अंग्रेज आए तो उनका हम चीज़ों को अडॉप्ट करने लगे, चीज़ें बदलना शुरू हुई, हमने उसको अपनाना शुरू किया, तो संक्रमण हुआ ना, एक तरह से ट्रांसफॉर्म हुआ, धीरे धीरे बढ़ना शुरू हुआ, ठीक है। तो वो यहाँ पे आपको डिफाइन करके यहाँ पे बनाना है। क्वेश्चन इसके अंदर में यही बन जाता है, 18वीं शताब्दी का समाज को बताइए, तो आप इसको यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। ये वाला जो यूनिट है, यूनिट 6 का इतना ही था इसके अंदर में। बाकी जो यूनिट्स हैं उसकी वीडियो में जल्दी लेकर आने की कोशिश करूंगा, ठीक है। पर डिपेंड करता है आप किस तरह से रिस्पॉन्स करते हो और आपके रिस्पॉन्स के बाद ही बाकी की यूनिट्स की वीडियो मैं एज सुन एज पॉसिबल लेकर आ जाऊंगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. एक रिक्वेस्ट जरूर रहने वाली है आप सभी स्टूडेंट से दोबारा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपके फ़ोन में जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं उन पे जरूर हमारे चैनल का लिंक शेयर करें, जिससे वो भी जुड़ सके और हमें भी बेनिफिट हो, हमें भी फ़ायदा हो, ठीक है, हम भी आपके लिए कुछ कर पाएँ। तो friends thank you so much, like share subscribe जरूर करें। Bye bye, take care, all the best.